हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे। हम लोग डेली बहुत ही शानदार प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं। आपके सारे सब्जेक्ट बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और जो भी प्रश्न आपको कराए जा रहे हैं वो सब एग्जाम में आए हुए हैं और आगे भी आते रहेंगे। तो ये सारे पॉइंट्स आप लोगों को बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। इसी को ध्यान में रखते हुए हम लोग डेली प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं और लगभग कई सब्जेक्ट आपके आजकल चल रहे हैं। तो चलिए आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। पर्यावरण में सामुदायिक अंतःक्रिया चैप्टर से आपके लिए प्रश्न बनाए गए हैं और लगभग आपके सारे पढ़े हुए हैं, आपके लिए कुछ भी ऐसा नहीं होगा जो ना पढ़ा हुआ हो। तो चलिए देखते हैं आज आप लोगों का क्या परफॉर्मेंस आने वाला है। पहला प्रश्न है आपका सहकारिता। सहकारिता नहीं, यहाँ पे है शाकाहारिता, शाकाहारिता, हाँ शाकाहारिता तथा मांसाहारिता को वर्गीकृत करते हैं। जो शाकाहारी होते हैं, जो मांसाहारी होते हैं, उसको किस में वर्गीकृत करेंगे आप? परभक्षी में, एक ही पोषण रीति वर्ग में, द्वितीय उत्पादक में, चौथे में कह रहा कि पहला और तीसरा दोनों, और एक और ऑप्शन आपका है पांचवा कोई नहीं, कोई नहीं। चलिए दीजिएगा जवाब। आपके हिसाब से क्या है जो शाकाहारिता और मांसाहारिता को बहुत अच्छी तरीके से वर्गीकृत कर रहा है? आपके हिसाब से शाकाहारी और मांसाहारी को आप कौन से वर्ग में रखेंगे? परभक्षी में रखेंगे या एक ही पोषण रीति वर्ग में रखेंगे या द्वितीयक उत्पादक में रखेंगे या दोनों में रखेंगे, मतलब या पहले और तीसरे में रखेंगे या किसी में नहीं रखेंगे? आप लोगों ने पढ़ा है पोषण स्तर को और आपने ये भी देखा है कि कौन से पोषण स्तर पे कौन आते हैं, इनको क्या कहा जाता है। तो निश्चित ही आप लोगों को सारे पॉइंट पता हैं। देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं। बहुत ही शानदार प्रश्न है बच्चा लोग और एकदम कॉमन सेंस का है और आप लोगों को ये सही करना चाहिए, मुझे बुरा उम्मीद है। तो क्या सत्य हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका फोर सही हो जाएगा। शाकाहारी और मांसाहारी दोनों परभक्षी होते हैं, क्योंकि ये दोनों दूसरों पर निर्भर हैं। शाकाहारी पादप पर निर्भर हैं, मांसाहारी शाकाहारियों पर निर्भर हैं, तो दोनों परभक्षी हैं। आपका पहला सही है। और दोनों क्या हो जाएंगे? इसके अलावा आप देखेंगे दोनों द्वितीयक उत्पादक भी हैं। दोनों क्या है? द्वितीयक उत्पादक भी हैं। द्वितीयक उत्पादक जानते हैं ना, उपभोक्ता नहीं कह रहा है, उत्पादक कह रहा है। प्राथमिक उत्पादक आपके प्लांट्स होते हैं जिन पर आपके शाकाहारी निर्भर होते हैं। द्वितीयक उत्पादक में आपके जो परपोषी होते हैं ये होते हैं। इसका मतलब होता है कि जो भी ऊर्जा उनके शरीर में रह जाती है श्वसन के बाद, जो दूसरे पोषण स्तर के लिए बची रहती है, वो दूसरा उत्पादक है। जैसे हम भोजन करते हैं, प्लांट हमारे लिए भोजन बनाते हैं, वो प्राथमिक उत्पादक हो गए। उस भोजन को हमने खाया तो हमने भी तो अपने शरीर को मेंटेन किया, और इस शरीर को कोई और खाएगा, यानी कि हमने किसी और के लिए कुछ उत्पाद बचा के रखे, जो श्वसन में ऊर्जा नष्ट हो गई उसके बाद जो ऊर्जा बची वो हमारे पास जैवभार के रूप में संचित हो गया। ये जैवभार किसी और के भोजन के काम आएगा, फिर वो किसी और के भोजन के काम आएगा, तो हम भी तो द्वितीयक उत्पादक हो गए। प्राथमिक नहीं है क्योंकि हमने सीधे भोजन नहीं बनाया, लेकिन किसी के बनाए हुए भोजन को ग्रहण करके भी अपने लिए हमने जैव भार तैयार किया है, तो हम किस में आ जाएंगे? द्वितीयक उत्पादक में आ जाएंगे। तो याद रखेंगे आपका आपका पहला और तीसरा दोनों बातें सही हैं। उम्मीद है आपको बात समझ में आई होगी। मैंने पढ़ाया था कि जब आ, किसी पोषण स्तर का जो रीति है वो कैसे बनता है, जब कोई भी जीव जो भोजन करता है और उसके श्वसन के बाद जो बच जाता है वो जैवभार किसी और के भोजन के काम आता है और इसी से खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल मेंटेन होता है। अनुक्रमण में सबसे अधिक स्पर्धा, सबसे अधिक स्पर्धा, सबसे अधिक यानी कि ज़्यादा स्पर्धा उत्पन्न होता है। अनुक्रमण मैंने आपको पढ़ाया है, कई मतलब जो है स्टेप में अनुक्रमण पूरा होता है, जिसमें मैंने आपको बताया था पहले आपका नग्नीकरण होगा, फिर प्रवास होगा, फिर वहाँ पे जो है अवस्थापन होगा, उसके बाद प्रतिस्पर्धा होगा, प्रतिक्रिया होगा और लास्ट में स्टेबलेशन आएगा, यानी कि लोग स्टैब्लिश हो जाएंगे। तो इस अनुक्रमण में सबसे ज़्यादा स्पर्धा कहाँ देखने को मिलेगा? नवीन समुदाय में सबसे ज़्यादा प्रतिस्पर्धा होगा, या जो क्रमिक समुदाय है यानी कि जो भी मतलब चल रहा है, क्रम में बना हुआ है, या जो चरमोत्कर्ष वाला या चरम समुदाय होगा जिसने अपने आप को इस्टेब्लिश कर लिया है। सबसे ज़्यादा स्पर्धा आपको कहाँ मिलेगा? नवीन समुदाय में जो भी नया नया शुरू हुआ है, या उस समुदाय में जो कि इस प्रक्रिया में चल रहा है, या उस समुदाय में जो जिसने अपने आप को इस्टेब्लिश कर लिया है, या इनमें से कोई नहीं। आपके पास चार ऑप्शन है और आपको बताना है अनुक्रमण यानी कि आपका सक्सेशन में सबसे ज़्यादा प्रतिस्पर्धा आप कहाँ देखेंगे। बहुत ही शानदार प्रश्न है और एकदम कॉमन सेंस का है। चलिए देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं। तो आप सभी को ये चीज़ें पता होंगी। आपको सबसे ज़्यादा स्ट्रगल कब करना पड़ता है? <laughs> जब आप यंग होते हैं, जब आप बचपने में होते हैं, छोटे होते हैं, तब आपकी ज़्यादातर ज़रूरतें आपके माँ बाप पूरा कर देते हैं। लेकिन जब आप अपने पे आते हैं तो आपको ज़्यादा संघर्ष करना होता है, और जब आप इस्टेब्लिश हो जाते हैं, जॉब मिल जाती है, तो थोड़ी सी स्थिरता आ जाती है। यानी कि जो विकास का टाइम पीरियड होता है, जो क्रमिक होता है, जो क्रम में चल रहा होता है, सबसे ज़्यादा स्पर्धा वहीं पे होता है। यानी कि ऑप्शन नंबर आपका दो बिल्कुल सही है। शुरुआत में कम होगा, लास्ट में कम होगा, बीच में सबसे ज़्यादा स्पर्धा का सामना करना पड़ता है। याद रखेंगे आपका ऑप्शन नंबर जो दो है ये बिल्कुल सही है। स्पर्धा प्रभाव डालती है। स्पर्धा कैसा मतलब किस पे प्रभाव डालेगी? आबादी के घनत्व पर, उत्पादन क्षमता पर, सामुदायिक विकास पर, या उपरोक्त सभी पे। आप बताएंगे स्पर्धा किस पर प्रभाव डालती है। बहुत ही शानदार और एकदम से कॉमन सेंस का प्रश्न है। आप बताएंगे, आप अपने ऊपर ही लागू करके देख लीजिए। अगर आपको कहीं स्पर्धा करनी पड़ रही है, कहीं प्रतिस्पर्धा कंपटीशन चल रहा है, तो आप किस किस पर प्रभाव डाल सकते हैं। तो इस हिसाब से तो आप सभी को पता है कि ये सारी बातें बिल्कुल सही हैं। आप आबादी पर भी डालेंगे, जैसे मान लीजिए वहाँ पे कुछ मतलब जो आबादी अगर प्रतिस्पर्धा में बहुत सारे लोग जो है वो जीते तो आबादी घनत्व ज़्यादा होगा, अगर कम हुए तो कम होगा। अगर वहाँ पे मतलब जो क्षमता है उसको भी प्रभावित करेंगे, प्रतिस्पर्धा से वो भी प्रभावित होगा, साथ ही समुदाय का विकास भी जो है प्रभावित होगा। अगर आपको प्रतिस्पर्धा बहुत ज़्यादा करना पड़ा तो आप अपना विकास कम कर पाएंगे।
अगर प्रतिस्पर्धा बहुत ज़्यादा करना पड़ा तो आपका उत्पादन क्षमता कहीं ना कहीं प्रभावित होगा। अगर आपका प्रतिस्पर्धा जो है ये ज़्यादा लोगों के बीच करना पड़ा तो घनत्व भी प्रभावित होगा। तो आप अपने जीवन में ही देख लीजिए, जो आप संघर्ष कर रहे हैं आजकल अपनी स्टडी को लेकर, इससे आपका कहीं ना कहीं विकास अवरुद्ध हो रहा है, समय प्रभावित हो रहा है, आपके सीखने की क्षमता प्रभावित हो रही है, कहीं ना कहीं जनसंख्या भी कम ज़्यादा होती रहती है। तो उम्मीद है कि बात समझ में आ गया होगा आपको कि ये सारी बातें बिल्कुल सही हैं। अगला देखिए, परजीविता उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। परजीविता उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। पहला कह रहा है ऋणात्मक पारिस्थितिकी प्रक्रिया द्वारा, दूसरा कह रहा है धनात्मक पारिस्थितिकी क्रिया द्वारा, तीसरा कह रहा है इमेंसलिज्म द्वारा और चौथा कह रहा है कि आपका विरोध का। आपको बताना है परजीविता किसका उदाहरण है। परजीविता किसका उदाहरण है? ये ऋणात्मक है, धनात्मक है, इमेंसलिज्म है या विरोध का है। और आपके लिए क्वेश्चन भी बहुत कॉमन सेंस का, एकदम सिंपल सा, साधारण सा, लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण। जिन बच्चों के पास सोचने की क्षमता है वो अपने से कोरिलेट करके भी इसे सही कर सकते हैं, क्योंकि आप एक जीवधारी हैं और सोचने वाले प्राणी हैं। तो आपके हिसाब से क्या सही हो जाएगा? तो आपको सभी को पता है कि जब आप पे कोई निर्भर होगा तो वो बेनिफिट नहीं है, बल्कि वो क्या है, नुकसान है, क्योंकि आपको अपने साथ साथ उसका भी पोषण करना होगा। जैसे माँ बाप हैं, बच्चे जब उन पर बहुत समय तक निर्भर रह जाते हैं तो माँ बाप को बहुत कष्ट होता है, क्योंकि उनकी हर ज़रूरतें पूरी करना फिर उनके लिए समस्या हो जाता है। लेकिन जब वो टाइम से अपने पैरों पर खड़े हो जाते हैं या डिपेंडेंट हो जाते हैं तो फिर समस्या नहीं होती। तो परजीविता क्या है, धनात्मक है क्या? नहीं, ये हमेशा ऋणात्मक होता है, क्योंकि हम किसी और पे निर्भर होते हैं। अगर वो काम ना करे तो हमारा पेट कैसे भरेगा? जैसे हम परजीवी हैं, अगर प्लांट भोजन ना बनाए तो फिर हमारे लिए समस्या हो जाएगी। लेकिन अगर हमारे पास क्लोरोफिल होता तो हम प्लांट पे निर्भर नहीं होते, तब ये धनात्मक हो जाता। तो क्या हो जाएगा, ऋणात्मक पारिस्थितिकी क्रिया का उदाहरण है। उम्मीद है आपको समझ में आ गई होगी। जैसे अभी आप लोग के संघर्ष का टाइम है, अगर आपको जल्दी से नौकरी मिल जाए और आप अपने पैरों पे खड़े हो जाएं तो समस्या नहीं होगा। लेकिन अभी आप हर ज़रूरत के लिए अपने माँ बाप पे निर्भर हैं तो कहीं ना कहीं ये ऋणात्मक है। अगला देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र के तत्वों के चक्रण को कहते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र में जो तत्वों का चक्रण होता है उसे क्या कहते हैं? इसका उत्तर तो मेरे सभी बच्चों को पता है, नींद में भी कोई पूछ ले तो आप लोग बता देंगे। तो निश्चित बच्चा लोग कोई दम नहीं इस प्रश्न में। आपका क्या हो जाएगा, भू रासायनिक चक्र हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका थ्री बिल्कुल सही है, भू रासायनिक चक्र ही होता है। पोषण स्तर के चक्रों को हम यही कहते हैं। निम्नलिखित पारिस्थितिकी तंत्र के प्रकारों में से कहाँ शुद्ध वनस्पति उत्पादन की वार्षिक औसत अधिकतम है? आपको बताना है। आपके सामने देखिए पारिस्थितिकी तंत्र है। मैंने आप लोगों को बताया भी था कि शुद्ध उत्पादकता के आधार पर तीन प्रकार से पारिस्थितिकी तंत्र को बांटा था हमने, उच्च, मध्यम और निम्न। उस आधार पर आपको बताना है कि औसत अधिकतम उत्पादकता किसकी होगी शुद्धतम। तो पहला है शीतोष्ण घास स्थल, दूसरा है सवाना, तीसरा है शंकुधारी वन और चौथा है आपका शीतोष्ण वन। फटाफट उत्तर दीजिएगा, बहुत ही शानदार प्रश्न है। मैंने आप लोगों को बताया है कि सबसे ज़्यादा किसका होगा, फिर घटते घटते तीनों मैंने आपको लिखाया है, उच्च भी, मध्यम भी और निम्न भी। तो देखते हैं आपके हिसाब से क्या सही हो जाएगा।
तो वनों में मैंने कहा था सबसे कम उत्पादकता वनों में शंकुधारी वन का होता है, यानी कि अगर सबसे कम पूछता तो आपके वनों में शंकुधारी का हो जाता, लेकिन अगर घास स्थल में पूछेगा सबसे कम तब आपके शीतोष्ण घास का हो जाएगा। और सबसे ज़्यादा जब पूछता है तो उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों का होता है और आपके शीतोष्णकटिबंधीय नम वनों का होता है। तो यहाँ पे देखिए उष्ण शीतोष्णकटिबंधीय दिया है, उष्णकटिबंधीय नहीं दिया है, शीतोष्णकटिबंधीय दिया है। शीतोष्णकटिबंधीय में एक आपके आर्द्र होते हैं जो सदाबहार होते हैं, जो पूर्वी तटों पे होते हैं, और एक आपके पर्णपाती भी होते हैं जो मोस्टली पश्चिमी तटों पर होते हैं। इन दोनों की उत्पादकता ठीक ठाक होती है, लेकिन शंकुधारी की बहुत कम होती है। तो इस हिसाब से आपका क्या हो गया, शीतोष्ण वन की उत्पादकता अधिक होगी इन सभी में। आपका ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही है। अगला देखिए, जैव भू रासायनिक चक्र विभिन्न सरल एवं जटिल मार्गों से क्रियाशील होता है तथा इस दौरान तत्वों का वितरण, पुनर्स्थापन या पुनर्व्यवस्था तथा पुनर्चक्रण जैवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में किन प्राथ प्रावस्थाओं से होकर संपन्न होती है। कौन से प्रावस्थाओं से ये सारी चीज़ें संपन्न होंगी? कह रहा है वायुमंडलीय, दूसरा कह रहा है जैविकीय, तीसरा कह रहा है अवसादी और चौथा कह रहा है उपरोक्त सभी। देखिए आपके सामने है इतने सारे ऑप्शन और आपको बताना है प्रश्न पहले अच्छे से समझ लीजिए। आपको पता है कि जो पोषण का जो पोषण का चक्रण होता है, पोषक तत्वों का चक्रण, वो जैव भूरासायनिक प्रक्रिया के द्वारा होता है, जिसमें कुछ सरल मार्ग भी हैं, कुछ जटिल मार्ग भी हैं, जिसके माध्यम से कार्यशील हैं। और इस दरमियान तत्वों का वितरण भी होता है, पुनर्व्यवस्था भी होती है, पुनर्चक्रण भी होता है। और जैवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में किन प्रथाओं से होकर ये संपन्न होता है? वायुमंडल से होकर संपन्न होगा या जैविकीय से होकर संपन्न होगा या आपका अवसादी से होकर संपन्न होगा या उपरोक्त सभी से संपन्न होगा। बहुत ही आसान है, कॉमन सेंस का है, शानदार प्रश्न है। जीवमंडल में आपके तीनों मंडल आते हैं और ये जो प्रोसेस है ये तीनों मंडल में चलता है, यानी कि इसमें जल का भी योगदान होता है, वायु का योगदान भी होता है, मिट्टी का भी होता है। तो इस हिसाब से आपका क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी से होके गुजरेगा ये, वायुमंडल से भी, जैवमंडल से भी और आपका अवसादी से भी, यानी कि पुनर्चक्रण जो पोषकों का होता है इसमें सभी का योगदान होता है। इसलिए आपका ऑप्शन नंबर जो फोर है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, और ये भी आपके लिए बेहतरीन प्रश्न है। कह रहा है चरम समुदाय वाले प्राणी पारिस्थितिकी तंत्र की जातियों में विविधता अधिक होने के कारण प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र में स्थिरता होती है, इसका प्रमुख कारण क्या है? जो लास्ट वाले समुदाय होते हैं उस पारितंत्र में जो जैव विविधता है वो सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि वहाँ पे वो डेवलप कर जाते हैं। और अगर वहाँ पे जैव विविधता सबसे ज़्यादा होती है तो वो निश्चित ही स्थिर होगा। अगर वो स्थिर है तो इसका क्या कारण है? पहला कह रहा है होमियोस्टैटिक क्रियाविधि में वृद्धि से, दूसरा कह रहा है होमियोस्टैटिक क्रियाविधि में कमी से, तीसरा कह रहा है होमियोस्टैटिक क्रियाविधि की उदासीनता से, और चौथा कह रहा है उपरोक्त सभी। तो आप सभी को पता है कि अपोजिट बातें कर रहा है, कहीं वृद्धि का कह रहा है, कहीं कम कह रहा है, कहीं उदासीन यानी कि न्यूट्रल है, ऐसी बातें कर रहा है। तो आप सभी को पता है कि अधिकता ही हमेशा इसको बेहतर करेगा, यानी कि होम्योस्टैटिक क्रियाविधि में वृद्धि की वजह से ही आपकी पारिस्थितिकी तंत्र जो सर्वोच्च होती है उसमें स्थिरता होती है और उसमें सबसे ज़्यादा जैव विविधता होती है। तो आपका ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है बिल्कुल सही है। कमी होगा तो होगा ही नहीं, उदासीन हो जाएगा तब भी नहीं होगा, रुक जाएगा। तो आपका केवल और केवल आपका पहला सही है। बहुत ही आसान और शानदार प्रश्न था। ये सारे आयोग के पूछे हुए हैं बच्चा लोग। देखिए सब कुछ आपका पड़ा है, बस शब्दावलियाँ बदल दी गई हैं और यही तो आजकल के एग्ज़ाम का खेल है कि वो आपका सब कुछ पढ़ा हुआ पूछेंगे लेकिन शब्दावलियाँ बदल देंगी। अगर आपका दिमाग एक्टिव है और आप सोचने वाले प्राणी हैं तो उसको सही कर लेंगे, अगर नहीं है तो किताबें जीवन भर रटते रह जाएंगे, अलग-अलग पब्लिकेशन के कुछ नहीं होगा। नेक्स्ट देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र के विकास की अवस्थाओं के आधार पर किस प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र में शुद्ध समुदाय उत्पादकता कम, आ, सकल जैव पदार्थ अधिक तथा पोषण तत्वों के पुनर्जन्म में वृद्धि पाई जाती है। अपने आप में बहुत ही उलझा पुलझा सा प्रश्न है, लेकिन ध्यान से सुनिएगा, क्वेश्चन समझ लेंगे ना तो सही कर लेंगे। क्वेश्चन कह रहा है पारिस्थितिकी तंत्र के विकास की अवस्थाओं के आधार पर कई अवस्थाएं आती हैं विकास की, किस प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र में जो शुद्ध समुदाय उत्पादकता है वो कम है, सकल जैव पदार्थ अधिक है तथा पोषण तत्वों के पुनर्जन्म में वृद्धि पाई जाती है। ये कब होगा? पहला कह रहा है प्राथमिक अनुक्रम वाले पारिस्थितिकी तंत्र में, दूसरा कह रहा है प्रौढ़ा प्रौढ़ पारिस्थितिकी तंत्र में, तीसरा कह रहा है मिश्रित पारिस्थितिकी तंत्र में और चौथा कह रहा है निष्क्रिय पारिस्थितिकी तंत्र में। तो ऑप्शन से तो आपको पता चल गया कि निष्क्रिय तो नहीं होगा, अगर निष्क्रिय होगा तो फिर उसमें ये सारी विविधता देखने को नहीं मिलेंगी। अब आपके पास तीन ऑप्शन है, मिश्रित है, प्रौढ़ है और प्रारंभिक है। और क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा, कह रहा है कि वो कौन सी अवस्था होगी विकास का जब आपके पारिस्थितिकी तंत्र में शुद्ध समुदाय उत्पादकता कम है। अगर शुद्ध जो आपका सकल उत्पादन है वो कम है तब तो वो प्राथमिक होगा ही नहीं, आपका पहला भी समाप्त हो गया, प्रारंभिक तो होगा नहीं। कह रहा है कि और इसमें जो आपका सकल जैव पदार्थ है वो अधिक है, पोषण तत्वों के पुनर्जन्म में वृद्धि पाई जाती है, यानी कि जो टोटल आपका सकल उत्पादन है वो अधिक है और आपके पुनर्जन्म वाल में भी तत्वों का जो पोषक तत्वों का पुनर्जन्म है उसमें भी अधिकता है। तो पहला और चौथा तो हट गया, मैंने आपको बता दिया। अब इन दोनों में आपके हिसाब से क्या सही हो जाएगा? तो याद रखेंगे आपका कौन सा सत्य हो जाएगा, प्रौढ़ावस्था हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे प्राथमिक उत्पादकता तो कम हो गई है लेकिन टोटल उत्पादकता अधिक है और आपका पोषकों का पुनर्चक्रण भी अधिक है, तो ये कौन सा हो सकता है, प्रौढ़ावस्था हो सकता है। ऑप्शन नंबर आपका जो दो है ये बिल्कुल सही है, प्रौढ़ पारिस्थितिकी तंत्र की विशेषता है ये सारे।
अगला क्वेश्चन भी देखिए बहुत ही शानदार है और बिल्कुल बिल्कुल कॉमन सेंस का है। कह रहा है किस प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र में पोषक तत्वों का परिरक्षण अच्छी तरह नहीं होता तथा जैव विविधता कम पाई जाती है, किंतु शुद्ध उत्पा समुदाय उत्पादन अधिक होता है। देखिए उसी का सेम आपके पास फिर से आ गया है, उल्टा करके देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं। किस प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र में पोषक तत्वों का परिरक्षण अच्छी तरह नहीं होता तथा जैव विविधता कम पाई जाती है, किंतु शुद्ध समुदाय उत्पादन अधिक होता है। अब आपको उत्तर मिल गया है बहुत आसानी से। आप सभी को पता है ये किसमें होगा, ये विशेषता आपके हो जाएंगे प्रारंभिक अनुक्रम वाले पारिस्थितिकी तंत्र में ये विशेषता देखने को मिलेगा। उम्मीद है कि आपको अब समझ में आ गया होगा कि क्या है जो आपका सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। अधोलिखित में किस प्रकार के पारिस प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र में सर्वाधिक उत्पादकता होती है? इसमें से किस पारिस्थितिकी तंत्र में सबसे ज़्यादा उत्पादकता होगी? अब देखिए आपके सामने फिर से आ गया ऑप्शन, सब आपका पढ़ा हुआ है। कह रहा है सवाना घास मैदान, दूसरा कह रहा है ज्वारीय एस्चुरी, तीसरा कह रहा है फसल पारिस्थितिकी तंत्र और चौथा कह रहा है औद्योगिक पारिस्थितिकी तंत्र। आपको बताना है कहाँ पे प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र सर्वाधिक उत्पादकता होगी। तो औद्योगिक वाले तो नष्ट करते हैं, ये तो होगा नहीं, और आपको सवाना जो है ये बाद में आएंगे, ये भी नहीं होगा। अब बचे आपके पास दो। इसमें से मैंने आपको बताया था कि जब फसलों में गहन फसल पारिस्थितिकी तंत्र हो, गहन हो, तब ये इसकी उत्पादकता अधिक होगी, लेकिन अगर गहन से कम है तब वो मध्यम में आ जाएगा। तो यहाँ पे उत्पादकता सबसे ज़्यादा किसका हो गया? ज्वारीय एस्चुरी का। ऑप्शन नंबर दो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला देखिए, अपघटन किस पोषण स्तर के जीव हैं? जो अपघटक हैं, जो अपमार्जक हैं, ये कौन से पोषण स्तर के जीव हैं, आपको ये बताना है और आपके लिए बहुत ही आसान है। प्रथम पोषण स्तर, दूसरा पोषण स्तर, तीसरा पोषण स्तर या आपका चौथा पोषण स्तर। चलिए देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं। आपके हिसाब से जो अपघटक है ये कौन से पोषण स्तर में आएगा? तो आप सभी को मैंने बताया था कि आपके मैक्सिमम चार पोषण स्तर होते हैं। आपका उत्पादक होता है, प्राथमिक उपभोक्ता होता है, द्वितीयक उपभोक्ता होता है और लास्ट में आपके आ जाते हैं अपघटक। हालांकि कहीं कहीं सर्वोच्च भी देता है, तो उस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो प्राथमिक, द्वितीयक, सर्वोच्च और अपघटक, तो इस हिसाब से आपका चौथा जो पोषण स्तर होगा इसमें आपके अपघटक आ जाएंगे। आपके चौथे पोषण स्तर में अपघटक आ जाते हैं, जिनको अपमार्जक भी कहते हैं या वियोजक भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र में किसका चक्र नहीं होता? कौन सा है जिसका चक्रण पारिस्थितिकी तंत्र में नहीं होता? ये भी पढ़ाई हूँ आप लोगों को और बहुत ही अच्छे से पढ़ाई हूँ, बाई डायग्राम पढ़ाई हूँ। कार्बनिक पदार्थों का, कार्बनिक पदार्थ, अच्छा यहाँ पे अकार्बनिक होगा, एक है कार्बनिक पदार्थ, एक है अकार्बनिक पदार्थ, दूसरा है जल और चौथा है आपका ऊर्जा।
तो निश्चित ही बच्चा लोग इसमें तो किसी को समस्या नहीं होगी। इतना अच्छे से पढ़ाई हूँ आप लोगों को कि ऊर्जा का जो पिरामिड होता है वो सीधा बनता है, यानी कि ऊपर की तरफ घटते चला जाता है, लेकिन इसका पुनः चक्रण नहीं होता, ये मुक्त हो जाता है, ये सीधा गमन करता है, इसका चक्रण नहीं होता है, ऊर्जा का चक्रण नहीं होता है। यानी कि ऑप्शन नंबर जो आपका फोर है ये सही हो जाएगा। जल चक्र तो आप सभी को पता है, कार्बनिक पदार्थों का भी चक्रण होता है, अकार्बनिक पदार्थों का भी चक्रण होता है, लेकिन ऊर्जा का चक्रण नहीं होता है। अगला देखिए, सौर ऊर्जा की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसमें होती है? सौर ऊर्जा की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका आप किसमें देखेंगे? ऑक्सीजन चक्र में या फास्फोरस चक्र में या नाइट्रोजन चक्र में या कार्बन चक्र में? तो अगर यहाँ पे जल चक्र होता तो सबसे सही आंसर हो जाता। जल चक्र को सीधे सीधे प्रभावित करती है आपकी ऊष्मा सौर की ऊर्जा, अगर ये ना हो तो वो चक्र ही ना चले। तो यहाँ पे जल चक्र तो नहीं है। अब आपके पा-, पास जो ऑप्शन है उसमें से आपका क्या है जो सही हो जाएगा? तो आप सभी को ये सॉल्व करा चुकी हूँ मैं कि कार्बन चक्र भी प्रभावित होता है। आप सभी को पता है सूर्य के प्रकाश में ही कार्बन की मात्रा जो है उपयोग करके पौधे भोजन बनाते हैं और उसी भोजन का हम लोग सेवन करते हैं, और हमारे ही शरीर का जब अपघटन होता है तब वही जो है मिट्टी में पोषक तत्व के रूप में जाता है और वही पोषक तत्व फिर प्लांट प्राप्त करते हैं। तो कहीं ना कहीं ये क्या हो रहा है, सूर्य के प्रकाश से प्रभावित हो रहा है आपका जो कार्बन चक्र है, इसलिए आपका जो ऑप्शन नंबर फोर है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र में एक टिकाऊ जैव समुदाय कौन सा है? आपको बताना है पारिस्थितिकी तंत्र में एक टिकाऊ जैव समुदाय बताना है। पारिस्थितिकी तंत्र में आपका जैव समूह बताना है बच्चा लोग। पारिस्थितिकी तंत्र नहीं पूछा है कि सबसे टिकाऊ पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा होगा, बल्कि जैव समूह पूछा है कि कौन सा जैविक समूह जो है वो आपका सबसे टिकाऊ होगा। संक्रमण यानी कि इकोटोन होगा, अनुक्रमण यानी कि सक्सेशन होगा, चरम अवस्था यानी कि क्लाइमैक्स होगा, या क्रमिक यानी कि सीरल होगा। बताएंगे, यहाँ थोड़ा हो सकता है फंस से, अगर आप शब्दावलियों को नहीं समझ रहे हैं तो फिर फंस सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन मैं आपको पहले भी सॉल्व कराई हूँ। तो वहाँ पे शब्दावली कुछ और थी, यहाँ पे कुछ और है। तो आपका ऑप्शन नंबर जो सही है वो है ऑप्शन नंबर थ्री, चरम अवस्था। मैंने आपको बताया था कि सक्सेशन का या अनुक्रम का जो लास्ट अवस्था होता है, चरम अवस्था होता है, उसमें सबसे ज़्यादा जैव विविधता पाई जाती है, सबसे ज़्यादा स्थिरता पाया जाता है। यही जैव समुदाय का सबसे स्थिर आपका तंत्र है। अगर ये पूछा कौन सा पारिस्थितिकी तंत्र सबसे टिकाऊ है, तब आपका समुद्रिक हो जाता। अगर वो नहीं होता तो आपका इकोटोन सही हो जाता, लेकिन यहाँ जैव समुदाय पूछा है इसलिए आपका चरम अवस्था हो जाएगा, क्लाइमेक्स हो जाएगा। अभी हमने इसके पहले सवाल भी किया कि इसमें सबसे ज़्यादा जैव विविधता होगा और सबसे ज़्यादा टिकाऊ होगा ये। अगला क्वेश्चन देखिए, आपको बताना है कूट की सहायता से, और इसका उत्तर तो बच्चे मेरे बिना ऑप्शन बता सकते हैं, जो कि क्लास में इतनी बार ये समझा चुकी हूँ मैं। आईएएस का प्रश्न है ये। पारिस्थितिकी तंत्र में या पारितंत्र उत्पादकता के संदर्भ में समुद्री उत्प्रवाह, जिसको अपवेलिंग कहते हैं, क्षेत्र इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह निम्नलिखित माध्यमों से समुद्री उत्पादकता बढ़ाता है।
अपवेलिंग क्रिया मैंने आपको बताया है जिसको उत्प्रवाह कहते हैं, और समुद्री क्षेत्र में ये पोषक तत्वों को कैसे बढ़ाते हैं या उत्पादकता को कैसे बढ़ाते हैं आपको पता है। पहला कह रहा है अपघटक सूक्ष्म जीवों को सतह पर लाकर, दूसरा कह रहा है पोषकों को सतह पर लाकर, तीसरा कह रहा है अव अवस्थी जीवों को अधस्थलीय यहाँ होना चाहिए था, अधस्थलीय जीवों को सतह पर लाकर, या आपके पास कूट है पहला दूसरा, फिर कह रहा है केवल दूसरा, सी में कह रहा है दो दो तीन और चार में कह रहा है केवल तीन। तो मेरे बच्चों को तो बिल्कुल भी कोट की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है। ये आपका ऑप्शन नंबर जो दो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। मैंने आपको बताया था कि अपवेलिंग या आपका उत्प्रवाह की क्रिया वहाँ होती है जहाँ ठंडे पानी होते हैं। समुद्र के ऊपर के जब वाटर होते हैं वो गर्म होते हैं, हल्के होते हैं। जब उसमें पोषक तत्वों की कमी हो जाती है तो समुद्र की गहराई से जो ठंडा पानी होता है वो अपवेलिंग क्रिया के द्वारा सतह पर आ जाता है और उस ठंडे और भारी पानी में पोषक तत्वों की मात्रा अधिक होती है और जब वो पानी नीचे से ऊपर आ जाता है तो पोषक तत्वों की मात्रा सतह पे आ जाती है, जिससे वहाँ पे पादप लवकों की संख्या बढ़ जाती है और वहाँ पे मछलियों का उत्पादन बढ़ जाता है। हालाँकि इससे सुपोषण भी होता है। तो आपका ऑप्शन नंबर केवल और केवल दूसरा सही है। हम लोग ये पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, मैंने क्लास में भी बहुत अच्छे से सारी चीज़ें आपको समझाई थी। अगला क्वेश्चन भी देखिए आपका बहुत ही शानदार है, आपको विचार करना है, आईएएस का क्वेश्चन है और कॉमन सेंस का है। बिल्कुल आपको बताना है इनमें से कौन-कौन सी क्रिया है जो पृथ्वी पर कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड को जोड़ती है। कौन-कौन सी क्रिया से आपकी पृथ्वी पर कार्बन डाइऑक्साइड आती है, आपको ये बताना है। पहला कह रहा है प्रकाश संश्लेषण, दूसरा कह रहा है श्वसन, तीसरा कह रहा है जैव पदार्थों का जैव पदार्थों का अपघटन अपघटन और आपका लास्ट है ज्वालामुखी क्रिया। चार ऑप्शन आपके सामने है और मुझे पता है कि मेरे बच्चे यहाँ बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होने वाले हैं, सभी का उत्तर सही आएगा। अब देखिए कोट में ए में कह रहा है कि के, केवल पहला और चार यानी कि एक और चार, बी में कह रहा है केवल दो और तीन, सी में कह रहा है कि दो तीन चार और आपका डी में कह रहा है कि एक दो तीन चार यानी कि सभी। तो आप सभी को पता है कि आपका जो पहला है प्रकाश संश्लेषण ये तो नहीं होगा, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण में पौधे कार्बन को इन्वायरमेंट से ले लेते हैं और नीचे से जल का उपयोग करके उसमें से हाइड्रोजन और कार्बन को नाइट्रोजन को मिला के कार्बोहाइड्रेट बना देते हैं, जल को से ऑक्सीजन को मुक्त कर देते हैं। तो इस प्रोसेस में वो कार्बन को एब्जॉर्ब कर रहे हैं, इन्वायरमेंट में कार्बन को निकालते नहीं, इसलिए आपका पहला नहीं है, केवल और केवल आपका दूसरा, तीसरा और चौथा सही है। श्वसन से हम जब श्वसन करते हैं, सांस लेते हैं तो हम कार्बन निकालते हैं। जब जैव पदार्थों को अपघटन की, किया जाता है सूक्ष्म जीवों के द्वारा, तब भी कार्बनिक पदार्थों से कार्बन निकलते हैं। ज्वालामुखी उद्गार से भी कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। आप सभी को ये सारी चीज़ें पता हैं तो कोई समस्या नहीं है। वर्षा की मात्रा किस पर निर्भर होती है? देखिए पीसीएस में आया हुआ क्वेश्चन है और रिपीटेड प्रश्न है कि वर्षा की मात्रा किस पर निर्भर होगी? हवा के दाब पर, वायुमंडल में नमी पर, जल चक्र पर या तापक्रम पर। आप सभी को इसका उत्तर पता है क्योंकि मैंने आप सभी को ये सारी चीज़ें पहले ही सॉल्व करा दिया है। तो निश्चित ही बच्चा लोग जानते हैं आप लोग कि वायुमंडल की नमी पर ही वर्षा की मात्रा निर्भर करती है। हवा में जितनी ज़्यादा नमी होगी वर्षा उतना ही ज़्यादा होगा। और आपको पता है कि हवा के दाब से वर्षा नहीं होता है बल्कि नमी होती है। जल चक्र ये इसका कोई लेना देना नहीं है और तापमान भी नहीं लेना देना है। तापमान बढ़ते चला जाए, अगर हवा में नमी ही नहीं है तो वर्षा कैसे होगा? नमी रहेगी तो वर्षा हो जाएगा। तो आपका ऑप्शन नंबर जो दो है ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हालाँकि हालाँकि तापमान, जलचक्र ये सारे लोग मिल के वर्षा को निर्धारित करते हैं, लेकिन इन सब में सबसे सटीक जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर जो दो है ये बिल्कुल सही है। आपको बताना कौन सा कथन है जो सत्य नहीं है। और ये देखिए आईएएस का प्रश्न है और आप सभी को इसका उत्तर पता है। क्या सही नहीं है? कहना भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर जैव विविधता में वृद्धि होता है। तो आपके हिसाब से क्या है? दूसरा कह रहा है उष्णकटिबंधीय शीतोष्ण क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक जातियों को आश्रय देते हैं। तीसरा कह रहा है विशालतम जैव विविधता अमेजन वर्षा वनों में पाई जाती है। और चौथा कह रहा है जातीय विविधता शीतोष्ण क्षेत्र से छः, अच्छा यहाँ पे होगा ध्रुवों, ध्रुवों कह रहा है शीतोष्ण क्षेत्र से ध्रुवों की ओर घटती है। आपको बताना है कि कौन सा है जो कि आपका सत्य नहीं है। अब आपके हिसाब से क्या है जो सही नहीं है? आपके सामने देखिए ऑप्शन है और ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं। काफ़ी उल्टा पुल्टा सा उत्तर दिया है इसमें और आपको मैं बहुत अच्छे से पढ़ाई हूँ। आपको पता है कि पहला बिल्कुल सही है, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर विविधता में वृद्धि होती है और ध्रुवों से जैसे ही हम जीरो की तरफ जैसे जैसे आते हैं जैव विविधता घटती चली जाती है, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा भी सही है, उष्णकटिबंधीय शीतोष्ण क्षेत्रों, उष्णकटिबंधीय शीतोष्ण क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक जातियों को आश्रय देते हैं, यानी कि जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र हैं ये शीतोष्ण की अपेक्षा अधिक जातियों को आश्रय देते हैं, ये भी सही है। जातीय विविधता शीतोष्ण क्षेत्रों से ध्रुवों की ओर घटती है, ये भी सही है, कोई डाउट नहीं है इसमें। विशालतम जैव विविधता अमेजन वर्षा वनों में पाए जाते हैं। अब इन सब चारों में अगर आप कंपेयर करेंगे ये तो सबसे कम सही यही है। अगर इन चारों को आप सही से देखते हैं तो सबसे कम सही यही है। अगर ऐसे नहीं होता तो सही हो जाता, क्योंकि यहाँ के जो वन है ये वर्षा वन है और यहाँ जैव विविधता होती है। अगर ये कहता कि वर्षा वनों में जैव विविधता सबसे अधिक होती है तब तो ये सही हो जाता, लेकिन ये पर्टिकुलर सिर्फ अमेजन जंगल को कह रहा है और इन चारों में कंपेयर करेंगे तो यही सबसे आपको सही नहीं लगेगा। तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर जो थ्री है ये इन सब में सबसे कम सही है।
अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक रूप से वायुमंडल में पाए जाने वाली ग्रीन हाउस गैस नहीं है? इसमें से कौन सा है जो ग्रीन हाउस गैस नहीं है? कह रहा है नाइट्रोजन ऑक्साइड, दूसरा कह रहा है कार्बन डाइऑक्साइड, तीसरा कह रहा है मीथेन और चौथा कह रहा है ओजोन। इसका उत्तर तो मेरे सभी बच्चों को बताया, मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है। कौन कौन सी गैसें हैं जो आपके ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते करते हैं, कौन कौन से हैं जो ओजोन क्षयकारी हैं, कौन है जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में आते हैं, कौन है जो क्योटो प्रोटोकॉल में आते हैं, उनका मैंने नुकसान पहुंचाने का दर और प्रतिशत भी बताया हुआ है। तो आप सभी को पता है कि ओजोन आपका ओजोन विघटनकारी गैस है, मतलब ओजोन विघटनकारी नहीं, मतलब ये ओजोन जो है ओजोन लेयर को संरक्षण देता है। लेकिन दो तरह के होते हैं, अगर समताप मंडल में है तो अच्छे हैं, अगर क्षोभ मंडल में गैसें हैं तो नुकसानदेह हैं। तो ये आपके ग्रीन हाउस गैस में नहीं आएगा। नाइट्रोजन के ऑक्साइड आते हैं और आपका कार्बन डाइऑक्साइड भी आता है, मीथेन भी आता है। तो आपका कौन सा सही है? आपका ऑप्शन नंबर जो फोर है ये सही नहीं है, यानी कि ग्रीन हाउस गैस के रूप में नहीं आता है। अगला देखिए, नाइट्रोजन एक आवश्यक अवयव नहीं है। नाइट्रोजन एक आवश्यक अवयव नहीं है, किसका आवश्यक अवयव नहीं है नाइट्रोजन? पहला कह रहा है क्लोरोफिल का, दूसरा कह रहा है आरएनए का, तीसरा कह रहा है आपके डीएनए का, चौथा कह रहा है कार्बोहाइड्रेट का। किसका आवश्यक अवयव नहीं है, यानी कि हो सकता अवयव हो लेकिन उसके लिए आवश्यक नहीं है। तो आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा? और ये भी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये आज का आखिरी प्रश्न है बच्चा लोग, तो याद रखेंगे। यहाँ पे जो चारों ऑप्शन है इनमें जो सबसे सही है वो है आपका कार्बोहाइड्रेट। इसमें बहुत आवश्यक अवयव नहीं है, क्लोरोफिल, आरएनए, डीएनए इसमें होना चाहिए। आपका ऑप्शन नंबर फोर मेरे हिसाब से नहीं होगा। तो आज के लिए इतना ही। अगर कोई दिक्कत होती है, समस्या होती है तो आप लोग बेझिझक कमेंट कीजिएगा, हम उसको ज़रूर ध्यान देंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले क्लास में, और क्लास अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। Thank you, thank you so much.